नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Be electrifighter में। इस वीडियो में हम एक इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो हर एक इंसान के लिए, हर एक आदमी के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जो भी इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करता है। इस टाइम के अंदर ऐसा कोई भी इंसान नहीं है जो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ नहीं करता। जो भी ये वीडियो देख रहा हो डेफिनेटली वो इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करता है, क्योंकि बिना इलेक्ट्रिसिटी से उसका मोबाइल या जो भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट है वो काम ही नहीं करेगा। तो इस वीडियो में हम इलेक्ट्रिक शॉक के बारे में भी बात करने वाले हैं कि इलेक्ट्रिक शॉक की कंडीशन में एक छोटा सा ये जो डिवाइस यहाँ पे लगा रखा है, जो मैंने यहाँ पे पिक्चर में दिख रहा है, वो इलेक्ट्रिक शॉक की कंडीशन में इंसान को कैसे बचा सकता है, उसको डेथ होने से कैसे रोक सकता है, तो उस सब के बारे में हम बात करेंगे। तो इस वीडियो के साथ हमारे लास्ट तक बने रहिए और पूरा जानिए कि ये एक छोटा सा जो डिवाइस है जिसको हम residual current circuit breaker बोलते हैं या RCCB के नाम से जाना जाता है, वो कैसे एक ह्यूमन का प्रोटेक्शन कर सकता है। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जो डिवाइस है ये क्या करता है, ये EARTH LEAKAGE को डिटेक्ट करता है और उसके अगेंस्ट हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। इसको हम RCCB के नाम से भी जानते हैं, RCCB residual current circuit breaker. उसके बाद अगर हम बात करें कि EARTH LEAKAGE क्या होता है, तो EARTH LEAKAGE का मतलब होता है कि जो फ्लो ऑफ करंट है वो अर्थ के अंदर फ्लो हुआ है किसी अनइंटेंडेड पाथ से। देखिए, अनइंटेंडेड पाथ का मतलब क्या हुआ, हमने तो हमारे घरों में जो वायर लगे होते हैं उसमें क्या है कि एक फेज वायर होता है, एक न्यूट्रल वायर होता है। तो हमारा पाथ पहले से डिसाइड है कि फेज वायर के थ्रू करंट आएगा और न्यूट्रल वायर के थ्रू करंट वापस रिटर्न होगा। अब इन अनइंटेंडेड पाथ का मतलब है कि जैसे हमारा फेज वायर कोई ब्रेक हो गया या उसका इंसुलेशन ब्रेक हो गया, तो इंसुलेशन डैमेज की वजह से या हमारा जो फेज वायर है वो डायरेक्ट किसी अर्थ के साथ या किसी इक्विपमेंट की बॉडी के थ्रू होता हुआ या किसी ह्यूमन के थ्रू होता हुआ, उसके थ्रू होता हुआ करंट जो है ग्राउंड में फ्लो हो गया, तो ये अनइंटेंडेड पाथ है, इसका कोई हमारा इंटेंशनल नहीं था, तो उसको हम बोलते हैं EARTH LEAKAGE. ठीक है, EARTH LEAKAGE का मतलब आप समझ में आ गया। अब जब भी ह्यूमन बॉडी के थ्रू अगर करंट फ्लो होता है तो ह्यूमन बॉडी के थ्रू करंट फ्लो होने का कारण ह्यूमन की डेथ होने का चांसेस होता है। तो वो कितना करंट फ्लो होता है, अगर 30 मिली एम्स से ज़्यादा करंट फ्लो होता है तो ह्यूमन की डेथ होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। तो ये वीडियो पूरा देखने के बाद आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको कितने मिली एम्स की रेटिंग का आपको RCCB लगाना है और ये कैसे काम करता है, इसके बारे में पूरा क्लियर हो जाएगा। और ये ह्यूमन की रक्षा कैसे करता है, प्रोटेक्शन कैसे करता है, उसके बारे में पूरा क्लियर हो जाएगा। और एक बात और बता दूं मैं आपको कि अगर आपके घर में RCCB नहीं लगा है, आप जहाँ पे काम करते हैं किसी इंडस्ट्रीज़ के अंदर, किसी भी कॉर्पोरेट ऑफिस में, वहाँ पे इंश्योर करिए अगर RCCB नहीं लगा है तो कृपया करके आप वहाँ पे RCCB लगा दीजिए, क्योंकि ये आपके प्रोटेक्शन के लिए ही बना हुआ है।
तो प्लीज़ प्लीज़ इसको लगा दीजिएगा। चलिए हम बात करते हैं इसका वर्किंग किस तरह से होता है। तो उसके वर्किंग का एक सिंपल स्केच मैंने यहाँ पे बना दिया है ताकि आपको पूरा क्लियर हो जाएगा इसका वर्किंग कैसा होता है। सबसे पहले आप ये देख लीजिए कि ये एक करंट सेंसिंग डिवाइस है, मतलब ये करंट के करंट के अकॉर्डिंग करंट डिपेंडेंट डिवाइस है जो करंट को सेंस करके ट्रिप कमांड देता है। क्या होता है कि ये किरचॉफ्स लॉ के ऊपर बेस्ड है। किरचॉफ्स लॉ क्या करता है, किरचॉफ्स लॉ कहता है कि किसी भी जगह पे जितना करंट आया है उतना ही करंट उस जगह से जाएगा, मतलब कि total incoming current is equal to outgoing current, ये किरचॉफ्स लॉ कहता है। तो सेम टू सेम यही है कि आपका कोई भी इक्विपमेंट है, कोई भी लोड है, उस पर आपका जितना करंट फ्लो हुआ है उतना का उतना ही करंट वहाँ से वापस रिटर्न होएगा। अगर जितना करंट आपका फ्लो हुआ है वो वापस रिटर्न नहीं हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ कि आपका करंट कहीं ना कहीं से लीकेज हो गया है। यही हुआ ना कि आपका करंट कहीं ना कहीं से लीकेज हो गया है और वो अर्थ के थ्रू फ्लो हुआ है, तो उसको उस कंडीशन को हम बोलेंगे इम्बैलेंस करंट। देखिए यहाँ पे इसका वर्किंग किस तरह से कार चल रहा है, इसका वर्किंग कैसे चल रहा है कि यहाँ पे एक सीटी लगा होता है, ये आपका फेज है, ये न्यूट्रल है। इसको जब स्विच को हम ऑन करते हैं तो क्या होता है, करंट आपका यहाँ से फ्लो होता हुआ, यहाँ से होता हुआ आपकी बॉडी से होता हुआ, इधर से रिटर्न आता हुआ यहाँ से वापस चला जाता है न्यूट्रल में, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या लगा रखा, ये सीटी लगा रखा और इसके अंदर से हमने ये दोनों फेज और न्यूट्रल वायर निकाल के हमारे इक्विपमेंट पर ले गए। अब जैसे मान लो कि यहाँ पे आपका इंसुलेशन डैमेज होगा, यहाँ से करंट आपका अर्थ में हुआ। अब जितना करंट यहाँ से आपका अर्थ में जा रहा है उतना ही कम करंट आपका इधर से फ्लो होगा, क्योंकि ये वाला जो करंट यहाँ पे आया, ये यहाँ से आधा करंट इधर चला गया, आधा करंट इधर आ गया। तो क्या होगा, ये वाली कंडीशन होगी इम्बैलेंस कंडीशन, मतलब कि जितना करंट आपका यहाँ पे आया है उतना करंट आपका इस जगह पे वापस रिटर्न नहीं हुआ। इसका मतलब ये हो गया इम्बैलेंस कंडीशन। तो इस कंडीशन में क्या होगा, देखिए जब आपका करंट जितना आया तो उसकी वजह से एक फ्लक्स बनेगा ऐसे, ठीक है, और इधर से जो आया उसकी वजह से फ्लक्स बनेगा ऐसे, ये दोनों फ्लक्स बनेंगे अपोजिट। अब जबकि आपका अगर दोनों करंट सेम है, अगर नॉर्मल कंडीशन है तो दोनों करंट सेम रहेगा, तो दोनों का फ्लक्स सेम रहेगा, तो दोनों का फ्लक्स सेम रहेगा प्लस दोनों का फ्लक्स अपोजिट है, तो ये दोनों का फ्लक्स एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगा। तो इस जगह पे कोई भी आपका करंट इंड्यूस नहीं होगा, तो आपका जो ये है ट्रिपिंग डिवाइस इसको ट्रिप नहीं करेगा, ठीक है। जैसे ही आपका कोई लीकेज हुआ तो दोनों के बीच में करंट डिफरेंस आया, यहाँ से जाने वाले करंट और यहाँ पे आने वाले करंट में करंट डिफरेंस आया, तो ये करंट डिफरेंस की वजह से क्या होगा, यहाँ पे फ्लक्स बनेगा और उस फ्लक्स की वजह से ये जो आपकी यहाँ पे है इसके थ्रू करंट फ्लो होगा और ये ट्रिपिंग डिवाइस को ट्रिप सिग्नल देगा और ये आपके इसको ट्रिप कर देगा। इस तरह से इसका वर्किंग पूरा होता है। तो आपको यहाँ तक क्लियर हो गया कि इसका वर्किंग कैसे होता है। अब मैं इसके बारे में बात करूँ कि आपने देखा होगा कि ये RCCB है, उसके ऊपर एक ट्रिपिंग स्विच लगा होता है, टेस्ट स्विच जो बोलते हैं जिसको। वो टेस्ट स्विच कैसे काम करता है, जैसे ये जो टेस्ट, टेस्ट स्विच होता है वो क्या करता है कि वो आपका फेज वाले से एक करंट उठाया और उसको अपने साथ कनेक्ट किया और उसको डायरेक्टली कनेक्ट कर देता है इसके साथ। तो इस कंडीशन में क्या हो रहा है, इस कंडीशन में ये हो रहा है कि आपका ये सीटी जो है आपका इसके अंदर यहाँ पे तो करंट आया है, इसके बाद ये करंट सीधा आपका इधर से होता है और यहाँ से न्यूट्रल में चला गया। आपका मतलब इस वाले एरिया में कोई करंट फ्लो नहीं हुआ है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि सिर्फ एक ही करंट फ्लो हुआ, तो उसकी वजह से जो फ्लक्स बनेगा वो इसको ट्रिप कमांड दे देगा। तो टेस्ट बटन को आपको बार बार दबाते रखना है, मतलब कि 15 या 20 दिन में एक बार चेक कर लेना, ताकि आप इंश्योर कर लें कि आपका जो RCCB है वो प्रॉपरली वर्क कर रहा है। तो इस चीज़ के बारे में भी आपको ध्यान रखना है। तो इसके अकॉर्डिंग ये ट्रिप होता है, इसके यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। अब हम RCCB के टाइप्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको दो तरह के RCCB दिख रहे हैं। मेनली RCCB तीन टाइप्स के होते हैं, पोल्स के अकॉर्डिंग उसका डिसाइड किया जाता है कि कितना पोल्स है। जैसे इसके अंदर चार पोल्स है, एक दो तीन चार। चार पोल का मतलब क्या हुआ कि तीन तो फेस का हो गया और एक जो हो गया ये आपका एक हो गया न्यूट्रल का, ठीक है, यहाँ तक क्लियर। और ये इसके ऊपर जो है इसका आउटगोइंग हो गया। वैसे ही एक आर वाई बी और न्यूट्रल। और ये सिंगल फेज के बारे में जो अभी हमने पढ़ा था वो सिंगल फेज के बारे में था। इसमें एक फेज है एक न्यूट्रल है, वैसे ही एक फेज है एक न्यूट्रल है। ऐसे एक थ्री पोल का होता है, उसमें क्या होता है, उसमें न्यूट्रल नहीं होता है, मतलब उसमें सिर्फ आपके तीन फेज ही होते हैं, यहाँ तक ही होता है वो आपका, ठीक है। तो ऐसे ये तीन तरह के होते हैं, टू पोल, थ्री पोल और फोर पोल का। टू पोल के बारे में भी हमने पढ़ लिया। अब टू पोल का कंडीशन इस तरह से भी होता है कि जो सीटी है उसके सीटी के दोनों बीच में से इसको निकाल देते हैं फेज और न्यूट्रल वायर को, और सीटी को ट्रिपिंग सर्किट के साथ जोड़ देते हैं। तो क्या होता है कि जब भी इम्बैलेंस करंट आएगा तो तब सीटी के अंदर करंट इंड्यूस होगा और उसकी वजह से इस कॉइल के अंदर करंट इंड्यूस होगा और वो ट्रिप सर्किट को ट्रिपिंग जो है कमांड दे देगा। अब जब थ्री फेज फोर वायर की या थ्री फेज थ्री वायर की बात करें, मतलब थ्री पोल थ्री पोल या फोर पोल की, तो उसमें भी सेम होता है। उसमें तीन वायर चले जाएंगे थ्री फेज में, फोर फेज में फोर वायर। देखिए थ्री फेज में क्या होता है, बैलेंस लोड में क्या होगा आपका I one plus I two plus I three equal to zero रहेगा।
फ़ेज़ करंट जो रहेगा R I R I Y और आई बी ठीक है? और बाकी आपका उस कंडीशन में क्या होगा इम्बेलेंस है तो उसमें क्या रहेगा I R plus Y plus B minus I N equal to zero रहेगा, ठीक है? तो जो फोर वायर है उसमें ज़ीरो रहेगा, इसमें भी ज़ीरो रहेगा। जैसे आपका इम्बेलेंस हुआ, इम्बेलेंस करंट का मतलब क्या हुआ कि आपका कोई ना कोई लीकेज हो गया है, मतलब ये इन चारों के अलावा कहीं पे भी करंट फ्लो हुआ तो वो EARTH LEAKAGE के थ्रू ही जाएगा। तो EARTH LEAKAGE हो गया तो इसका मतलब आपका कोई फॉल्ट आया तो उस टाइम पे ये जो आपका सीटी है वो उसमें फ्लक्स जनरेट होगा और इसके अंदर फ्लक्स जनरेट होने से क्या होगा, ये आपके ट्रिप सर्किट को सप्लाई मिलेगा और वो ट्रिप कमांड दे देगा। तो इस तरह से इसका वर्किंग होता है थ्री फेज का और थ्री फेज फोर वायर और three phase three wire system के अंदर भी। अब हम बात करें इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में या लिमिटेशंस के बारे में, तो एडवांटेजेस इसके बहुत सारे एडवांटेजेस में जैसे ये हो गया कि ये RCCB जो होता है वो आपके सर्किट में किसी भी जगह पे आपका लीक हुआ करंट तो उसको सेंस करके फटाक से उसका आपको ट्रिपिंग कमांड दे देगा। मतलब कि जैसे अगर आपका वायर RCCB के बाद जो वायर निकले उस जगह पे कहीं पे भी हो, जस्ट RCCB के जस्ट बाद ही लीक हो गया हो, या आपके इक्विपमेंट के वहाँ जाके हुआ है या किसी वायर का जो इक्विपमेंट के अंदर गया भी नहीं उसके अंदर लीक हो गया, तो कहीं पे भी लीक हुआ है तो ये ट्रिप कमांड दे देगा। जबकि जो ELCB जो था, करंट बेस्ड ELCB जो था, सॉरी जो वोल्टेज बेस्ड ELCB जो था, वो क्या करता था, वो ऐसा नहीं कर पाता, वो सिर्फ जब उसके इक्विपमेंट की बॉडी के थ्रू अगर लीक हुआ तो ही वो सेंस करके ट्रिप कमांड दे पाता था। तो ये इसका एक एडवांटेज है। सेकंड थिंग है कि ये एक रिलायबल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है इलेक्ट्रिक शॉक की कंडीशन में। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि इलेक्ट्रिक शॉक की कंडीशन में ये रिलायबल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। तो इसीलिए मैंने आपको कहा है कि अगर आपकी आप कहीं ELCB लगा हुआ है वोल्टेज बेस्ड, तो उसको आप चेंज कर दीजिए RCCB के द्वारा, क्योंकि RCCB ज़्यादा रिलायबल है और ज़्यादा अच्छा प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराता है। तो आप RCCB अपने घरों में या अपनी इंडस्ट्रीज में जहाँ पे भी आप काम करते हैं वहाँ पे ज़रूर लगवाएगा, ताकि आपको इलेक्ट्रिक शॉक से बचा जा सके। थर्ड पॉइंट है कि ये ज़्यादा सेंसिटिव होता है वोल्टेज ELCB से, तो छोटे मोटे जो लीकेज होंगे, बहुत ही कम लीकेज, तो उसको भी ये सेंस कर लेगा, तो ह्यूमन का प्रोटेक्शन आसानी से हो जाएगा। नेक्स्ट थिंग है कि ये क्या करता है कि कंटिन्यूसली आपके RESIDUAL CURRENT को, मतलब कि जो इम्बैलेंस करंट को कंटिन्यूसली मॉनिटर करता रहता है, और जैसे ही एक जो लिमिट सेट है उस लिमिट से ज़्यादा RESIDUAL, RESIDUAL CURRENT फ्लो हुआ, ज़्यादा इम्बैलेंस करंट हुआ, तो ये ट्रिप कमांड दे देगा और उसको ट्रिप कर देगा। नेक्स्ट थिंग है कि इसमें किसी अर्थ कनेक्शन की ज़रूरत नहीं होती है। जैसा आपका R E L C B जो था आपका वोल्टेज बेस्ड ELCB, उसमें आपको एक अर्थ वायर अलग से लगाने की ज़रूरत पड़ी थी, लेकिन इसमें किसी अर्थ कनेक्शन की ज़रूरत नहीं है। अगर इसकी लिमिटेशंस के बारे में हम बात करें तो लिमिटेशंस में ये है कि ये शॉर्ट सर्किट के लिए, शॉर्ट सर्किट के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करता, ना ही ये ओवरलोड के अगेंस्ट प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है। क्यों नहीं करता है? क्योंकि ये सिर्फ EARTH LEAKAGE को ही सेंस करता है। उसके लिए हमारे पास MCB या MCCB है।
ये इन दोनों कंडीशन में प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं करता है। ये थोड़ा एक्सपेंसिव होता है हमारा ELCB के मुकाबले। नेक्स्ट चीज़ हम बात करें तो ये जो इलेक्ट्रिक शॉक के अकॉर्डिंग जो भी शॉक है, जैसे हमने किसी पर्सन ने एक एक हाथ से फेज वायर पकड़ लिया और दूसरे से उसने न्यूट्रल वायर पकड़ लिया। अब उस कंडीशन में क्या होगा कि जो करंट है वो फेज से होता हुआ न्यूट्रल में गया तो मतलब जितना करंट इधर हुआ उतना ही करंट वापस न्यूट्रल में फ्लो हो रहा है। तो उस टाइम पे कोई भी करंट इम्बेलेंस नहीं हुआ तो मतलब उस टाइम पे ये सेंस ही नहीं कर पाएगा। तो ये इसका एक डिसएडवांटेज है कि अगर फेज और न्यूट्रल दोनों को किसी ने पर्सन ने टच कर दिया तो उस कंडीशन में ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। नेक्स्ट हम बात करें कि नेक्स्ट हम ये बात करेंगे कि जो ओल्ड अप्लायंसेज जो होते हैं उसके अंदर स्मॉल LEAKAGE CURRENT तो होता है, तो उसकी वजह से ये अननेसेसरीली ट्रिप दे देता है। तो ये इसकी हाई सेंसिटिविटी की वजह से होता है। तो ये एक तरह से इसकी लिमिटेशंस है, इसको डिसएडवांटेज इसकी लिमिटेशंस बोलेंगे। तो उस टाइम में हमें क्या होता है, उस टाइम में हमें कुछ लो सेंसिटिविटी वाला RCCB यूज़ करना होता है। और नेक्स्ट थिंग है कि ये सिर्फ नॉर्मल सप्लाई वेवफॉर्म जो होती है, आपकी जो साइन वेवफॉर्म है उसी में ही वर्क कर पाता है। बाकी जो जो जिसको जो नॉन स्टैंडर्ड वेवफॉर्म है, जैसे स्क्वायरल वेवफॉर्म और बहुत सारे वेवफॉर्म्स होती है, उस टाइम पे ये काम नहीं कर पाएगा। वैसे आपके घरों में जो आती है वो साइन वेवफॉर्म ही आती है, तो उस टाइम पे ये आपका डेफिनेटली अच्छे से वर्क कर लेगा। तो ये इसकी कुछ लिमिटेशंस हो गई, उसके बारे में पूरा क्लियर हो गया आपको। तो इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि हमारे घरों में इलेक्ट्रिक शॉक से बचने के लिए हमें मिनिमम, मैक्सिमम या मिनिमम बोले तो कितने मिली एम्प्स की रेटिंग की RCCB यूज़ करनी चाहिए ताकि ह्यूमन का अच्छे से प्रोटेक्शन हो सके। अगर आपको आंसर पता है तो आप अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में डालें, अगर नहीं पता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने एक लिंक डाला है इलेक्ट्रिक शॉक के बारे में, उस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि आपको कितने मिली एम्प्स का RCCB यूज़ करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक करें, Share करें और हमारे चैनल को Subscribe जरूर करें ताकि ऐसे और भी वीडियो आपको मिलते रहे। तब तक के लिए धन्यवाद।